उत्तर प्रदेश के जालोन जिला में एक अनूठो दुल्लब प्रजाती को कच्छुआ मिले है जो साहद आपने पहले कभू ना देखे हुई ये जालोन के कौँच नगर छेत्र में इस्थित मदर प्राइड एलिमेंटरी पबलिक स्कूल में उटे हैं कौलाल मचे जब एक अती दुल्लब इस्थार प्रजाती को कच्छुआ इस्कूल की बाउंडरी के पास रेंगत देखे गाओ एकदम अलग और विशिष्ट सो देखेवे वालो कच्छुआ अपने आप में अदबुत लग रहो तो सामानता सपाट पीट के दिखाई देवे वाले कच्छुआं से एकदम अलग जो कच्छुआ इस्थार प्रजाती को बताओ गो है इकी उमर 80-90 साल के हास पास और बजन 10 किलोग्राम के ऊपर बताओ गो है इक कच्छुआ की जानकारी स्कूल के लोगन ने बन बिभाग खो दई और बन बिभाग के अधिकारियों ने कच्छुआ को अपने संदक्छन में लेके अपने उच्छ अधिकारियन को अवगत कराओ है आग है कि कच्छों को सब्सक्राइब करते हैं कि यह कच्छुह और मैं ने तुरंट तक gives다가 कोuw नहीं प्राफ्य जॉट्व जानकारी से में पता चला कि इस कछुए की बाजार में आपीं कीमत लगायि जाती एक हमारे कानून में की फिर फालने में बाजार में पेचने पर गयर कानूनी माना गया है अगर आप इस तरह का कश्व अपने घर में पालते हैं या बाजार में बेचर बेचने जाते हैं तो आपको 5-7 साल की सजया भी हो सकती यह जानकारी गूगल द्वारा प्राप्त है जब यह जानकारी हमें मिली तो मैंने तुरंग बनववाक की टीम को कॉल किया बनववाक की टीम आदे गंटे के अंदर विद्ध्यालाय पहुंची और विद्ध्यालाय दौरा इस विसेश कश्वे को बनववाक की टीम को सौपी आगे बेहत खूबसूरत देखवे वालों प्राणी हैं कश्वा और ऐसे में अगर दुलनप प्रजाती को कश्वा हो बे तो फिर बात प्राणी के लिए पूरे मति प्रिद्ध में डीलर्स की आवशकता है बोपाल इंदौर को आलियर ओचैन जबलपूर समेथ सभी शहरों के व्यापारी संपर्क करें नवकार ग्रीन मॉटर सेविन जीरो नाइन थिरी वन एट वन जीरो जीरो एट